नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेघा के Smart Garden में। दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं इन सुंदर से रंग बिरंगे पौधों के साथ। और ये देखिए दोस्तों, बहुत सारी कटिंग जो मैंने बारिश के मौसम में लगाई थी। अभी भी बारिश चल रही है दोस्तों, तो अभी भी कटिंग लगा सकते हैं, पर जो पिछली कटिंग हमने लगाई है वो भी हम अभी repot कर लेंगे तो बहुत ही अच्छे से ये सारी कटिंग ग्रो कर जाएगी और हमारे प्लांट तैयार हो जाएंगे। कभी-कभी ऐसा हो जाता है दोस्तों कि ज़्यादा गर्मी होने की वजह से हम प्लांट जब repot करते हैं तो ख़राब हो जाते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये नाग चम्पा और इसकी कटिंग लगाना मैंने बताया था और इसका जो आ, जो मैंने इसकी वीडियो बनाई थी वो आ, मैं वापस से लिंक में डाल दूँगी या फिर आई बटन में, तो आप देख लीजिएगा कि किस तरह से मैंने नाग चम्पा का कटिंग लगाई थी। मेरे बंदर बहुत सारी कटिंग मतलब प्लांट तोड़ मरोड़ के चले गए थे, तो कटिंग बहुत सारी हो गई थी मेरे पास और मैंने सारी कटिंग लगा दी थी। तो दोस्तों सारी ही कटिंग बहुत ही अच्छे से ग्रो हो गई है और यहाँ से आप देखेंगे कि इस कटिंग में कलियाँ भी निकल आई है, क्योंकि मैं बहुत ही लेट हो गई हूँ repot करने में और डेली बारिश होती है तो ये काम करने में थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है repot करने में। और ये देखिए दोस्तों, कितना अच्छा मेरे प्लांट तैयार हो गया है, अच्छी सुंदर सुंदर इसकी पत्तियाँ निकल आई है। और दोस्तों अभी तो बारिश हो रही है हमारे यहाँ, तो मैं और बहुत सारी कटिंग जो है लगा रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, इस प्लांट, इस जो कंटेनर है इसमें मेरे कितनी सारी कटिंग लगी हुई है। ये देखिए यहाँ पर जो है हिबिस्कस है, क्रोटन है और उधर ये क्रोटन है और एक और है जो इधर भी हिबिस्कस लगा हुआ है। तो दोस्तों पॉट की कमी थी तो मैंने एक ही जो कंटेनर था उसी में सारी कटिंग लगा दी। पर अब repot करते टाइम पे थोड़ी सी दिक्कत आ रही है दोस्तों कि इस प्लांट को निकालना बहुत ही मुश्किल होगा, क्योंकि ये थोड़ा बड़ा सा हो गया है और इसको जड़ सहित निकालना है और इन सारे प्लांट को भी बचाना है, क्योंकि अगर कोई से भी प्लांट की जो जड़ है डैमेज हो जाती है तो फिर उस प्लांट को बचाना बहुत ही मुश्किल होता है। और दोस्तों मिट्टी भी बहुत ही कम है और बारिश की, डेली बारिश की वजह से मिट्टी चिपक सी गई है। तो अब हम इसको निकालेंगे दोस्तों। और ये नाग चम्पा की कटिंग तो दोस्तों मेरे पास बहुत सारी है और बहुत ही हरी भरी कटिंग है सारी की सारी। तो मैंने मेरे जो फ्रेंड है उनको भी दे दी है इसकी कटिंग। और ये जो मिट्टी सख्त हो गई है दोस्तों, इसका कारण है कि मैंने इसके नीचे जो मूंगफली के छिलके डाले थे तो वो सारे एक दूसरे से चिपक गए हैं। और ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये बहुत ही सुंदर लग रहा है मेरे को ये प्लांट। इसकी छोटी सी कटिंग मैंने लगाई थी और छोटे छोटे बेबी प्लांट इसमें से निकल रहे हैं। तो ये प्लांट, ये जो प्लांट है इसी तरह से बढ़ता है और छोटी छोटी पत्तियाँ निकल रही है और ये छोटे छोटे ज्वाइंट में ये जो निकल रहे हैं बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। तो इस तरह से मैंने बहुत सारी कटिंग लगाई है दोस्तों और सारी कटिंग लगभग चली जाती है इस मौसम में। तो थोड़ा सा रख रखाव करना ज़रूरी है और इस नाग चंपा की कटिंग को अब हम repot करेंगे। दोस्तों ये कटिंग जब मैंने लगाई थी तो मैंने बताया था कि मैं किस तरह से इसको लगा रही हूँ और बहुत ही आसान तरीका है। थोड़ा सा ध्यान रखना होता है कि किस तरह से इस कटिंग को लगाना है। और दोस्तों आप यकीन नहीं मानेंगे, मैंने दस कटिंग लगाई होगी और दस की दस कटिंग मेरे चल गई है। बहुत ही प्यारा व्यू मेरे गार्डन का आ रहा है, बहुत ही सुंदर लग रहा है और इस मौसम में बैठकर काम करना बहुत ही अच्छा लगता है। ये देखिए दोस्तों, ये गुलाब और गुलाब में नई नई पत्तियाँ निकल रही है और कब क्या पता बंदरों की नज़र पड़ जाए और सारी पत्तियाँ गायब हो जाएगी। <laughs> अब चलिए दोस्तों, अब हम repot करते हैं। अभी मेरे पास फ़िलहाल क्या है कि मेरे पास पोट नहीं है तो मेरे पास जो ये बैग रखे हैं जो चिवड़ा, सेव वगैरह के आते हैं उसके तो है ना, मैं उसी में अभी इसको सेव जो है repot कर दूँगी। फिर बाद में जब मेरे पास पोट आएगा तो मैं इसको काट कर उसमें लगाने में मेरे आसानी रहेगी। तो चलिए दोस्तों, बहुत ही आराम से हम अपना काम करेंगे। ये जो पॉलीथीन है, मैंने इनके छेद कर लिए हैं और छेद के साथ ही ये देखिए दोस्तों, अच्छे से छेद कर लिए हैं। अब इसको फोल्ड भी कर लिया है हाँ इस तरह से। और ये देखिए दोस्तों, ये दो किलो या तीन किलो इतनी बड़ी तो थैली है, इतना सामान इसमें आ जाता है। तो हम इसमें आराम से इस कटिंग को लगा सकते हैं। तो अब मैं आपको बता दूँ कि मैं क्या क्या करने वाली हूँ। ये देखिए दोस्तों, मेरे यहाँ का जो भी वेस्ट निकलता है और ये मेरे जो तुलसी के प्लांट हैं, उनमें कीड़े लग गए थे तो मैंने उनको साफ़ हटा दिया है और थोड़ी सूखी टहनियाँ भी निकली थी, वो सारी मैं इसमें डाल दे रही हूँ क्योंकि बहुत सारे प्लांट इकट्ठे हो गए दोस्तों मेरे ये और मुझे इतने प्लांट नहीं चाहिए थे तो मैं इनको यूज़ में ले लेती हूँ। इससे मेरे खाद भी तैयार हो जाएगी और दोनों काम हो जाएँगे। तो अच्छे से दबा दबा के भर दीजिए दोस्तों, क्योंकि जैसे जैसे ये गलते जाते हैं वैसे वैसे ये जो है नीचे बैठती जाती है मिट्टी। तो अच्छे से ये और जो भी आपके पास सूखी पत्तियाँ वगैरह जो भी हो, सारा इसमें डाल दीजिए वेस्ट। बिल्कुल गार्डन में दोस्तों कुछ भी वेस्ट नहीं होता है, कुछ भी वेस्ट नहीं होता है दोस्तों। तो आप जो ये तुलसी जी की पत्तियाँ रहती है, उनकी जो मांजर रहती है, वो भी इसमें डाल दीजिए, अच्छे से डिकम्पोस्ट हो जाएगी दोस्तों। और आप यकीन नहीं मानेंगे, मैं यही चीज़ें ज़्यादातर यूज़ करती हूँ। थोड़ा सा गीला ये जो केले के छिलके मेरे पास रखे हैं, ये भी मैं डाल दूँगी। सारी चीज़ें हम डाल देंगे दोस्तों, बिल्कुल भी जो है हमारा प्लांट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। मैं ऐसी ही चीज़ों का यूज़ करती हूँ। सारी अच्छी दबा दबा के भरना है, क्योंकि बहुत ही जल्दी ये सारी चीज़ें गल जाएगी और नीचे जाती जाएगी। तो फिर हमें इसमें मिट्टी डालनी होगी। और ये थोड़े से दोस्तों मैं कोयले ले रही हूँ, जो लकड़ी के कोयले होते हैं। इससे क्या होगा कि इनमें पानी भी रहेगा और दोस्तों मेरे पास मिट्टी की थोड़ी कमी रहती है तो मैं इन्हीं चीज़ों का यूज़ कर लेती हूँ अपने गार्डन में। और इसके साथ ही दोस्तों फिर भी हमारा देखिए गमला नहीं भरा है तो हम क्या लेंगे, ये है ये है गोबर खाद, कोकोपीट, बालू रेत और ये वर्मी कंपोस्ट है और ये थोड़ी सी सरसों खली मैंने ली है। क्योंकि दोस्तों सरसों खली से जो है हमने जो सूखी पत्तियाँ और ये सब डाली है तो इससे बहुत ही जल्दी खाद तैयार हो जाएगी सरसों खली से। बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र है दोस्तों ये। तो सबसे पहले हम यही डालेंगे। जो क्या होगा कि हमारे जो फर्टिलाइज़र, जो कंपोस्ट हम बना रहे हैं तो इस सरसों की खली की वजह से बहुत ही जल्दी डिकम्पोस्ट हो जाएगा, बहुत ही अच्छी तरह से। तो इसलिए दोस्तों मैं सबसे पहले ये डाल रही हूँ। सरसों खली का उपयोग दोस्तों बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है पौधों के लिए। और फिर भी देखिए दोस्तों गमला हमारा भरा नहीं है। और फिर इसके बाद दोस्तों धीरे धीरे हम सभी चीज़ें डाल देंगे। अब ये देखिए दोस्तों थोड़ी सी मैंने मिट्टी ले ली है। इससे क्या होगा कि जो हमारा जो प्लांट है उसमें फंगस बिल्कुल भी नहीं लगेगा, क्योंकि दोस्तों उस चीज़ को हमें कवर करना है, जो चीज़ें कंपोस्ट होनी है ये सारी चीज़ें मैंने इसको मिट्टी से कवर कर दी है कि हमारा प्लांट बिल्कुल भी ख़राब ना हो। और अच्छे से दबा दीजिए दोस्तों, जो वो हमने जो सूखी पत्तियाँ वगैरह जो डाला है वो आराम से अंदर सेट हो जाए। अब हम क्या करेंगे, इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और पहले हम इस प्लांट को निकाल लेते हैं। तो बहुत ही आसानी से निकालना है इस प्लांट को। ये देखिए दोस्तों सारे प्लांट ख़राब ना हो। और दोस्तों वैसे मैं लगभग क्या करती हूँ कि सभी प्लांट अलग अलग ही लगाती हूँ कटिंग वगैरह, पर कभी-कभी जल्दी रहती है या फिर कुछ भी वजह से। तो ये देखिए हम आसपास की मिट्टी को थोड़ा सा जो है खोद लेंगे, गुड़ाई कर लेंगे। तो उससे क्या होगा कि इसकी जड़ें और थोड़ी सी ढीली हो जाएगी। वैसे बहुत ज़्यादा मिट्टी नहीं है दोस्तों इसमें, तो ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है। हम देखिए दोस्तों, सारी हमने आसपास से हटा ली। अब ये देखिए दोस्तों, छोटी सी कटिंग यहाँ पर लगी है तो हमें इसका भी ध्यान रखना है, क्योंकि दोस्तों इसमें भी जड़ें बनने लग गई है और मैं इस प्लांट को बिल्कुल भी ख़राब नहीं करना चाहूँगी, क्योंकि ये प्लांट मेरे बहुत ही मुश्किल से लगा है। बहुत सी बार ऐसा हो जाता है कि हम बहुत सारी कटिंग लगा देते हैं, सारी ख़राब हो जाती है और छोटी सी रह जाती है। ऐसा ही इस प्लांट के साथ हुआ है। अभी देखिए दोस्तों, बहुत ही आसानी से हम निकालेंगे और ये मिट्टी इतनी जड़ें फैल गई है कि देखिए दोस्तों ये और ये छोटा सा प्लांट थोड़ा सा दब गया, इसको बाहर निकाल लेते हैं। और ये देखिए दोस्तों, कितनी अच्छी और ढेर सारे जड़ें बन गई है इसके। और ये साथ में क्रोटन, इधर तो क्रोटन को भी मैंने छोटी सी कटिंग लगाई थी। आप देख रहे हैं इसमें चार से पाँच पत्तियाँ हैं और मैंने इसमें जो है दो पत्ती वाला लगाया था। देखिए दोस्तों, बड़ा हेल्दी प्लांट है और मिट्टी भी ज़रा सी थी, कोई बात नहीं। अब ये प्लांट मेरे सेफ बच गया है। थोड़ा टेंशन हो रहा था कि कैसे निकालेंगे। अब ये मिट्टी इसलिए मैं ले रही हूँ दोस्तों उस प्लांट उसकी गमले की, क्योंकि अभी इस प्लांट को उस मिट्टी में रहने की आदत है तो थोड़ा सा मैं वैसा माहौल क्रिएट कर देती हूँ जो इसको ऐसा नहीं लगेगा कि मुझे दूसरी जगह डाला गया है, शिफ्ट किया गया है। तो अच्छे से सेट कर दीजिए, जड़ों का बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखिए, बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से उसको आपको रखना है। और ये दोस्तों जो नीचे नीचे की पत्तियाँ हैं हमें हटा देना है, क्योंकि दोस्तों अगर अगर इन पत्तियों को हम नहीं हटाएँगे तो ये जो है मिट्टी के संपर्क में आने के बाद ख़राब हो जाती है और प्लांट भी ख़राब हो जाता है। थोड़ी सी हल्दी हम ले लेंगे क्योंकि बहुत ही अच्छा फंजीसाइड है। और दोस्तों मैं ज़्यादातर इन्हीं चीज़ों का यूज करती हूँ ऑर्गेनिक। तो हल्दी बहुत ही अच्छा फंजीसाइड है और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। दोस्तों इसमें मैंने कोकोपीट अभी इसलिए लिया है कि छोटा गमला है इसलिए, वरना जो नाग चंपा का प्लांट है उसको पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। तो आप जब भी बड़े गमले में लगाए तो कोकोपीट मत ऐड कीजिएगा। पर मैंने अभी छोटे पॉलीथीन में लगाया है, छोटे बैग में लगाया है, तो इसको पानी की ज़रूरत पड़ेगी। अब थोड़ा सा बड़ा प्लांट हो गया है ये, तो थोड़ा सा मैंने कोकोपीट इसलिए इसमें मिला है, गोबर खाद मिला दिया है और बालू रेत भी मिलाई है, जिससे कि मिट्टी अच्छे से पोरस बनी रहे। और अच्छे से टैप कर दीजिए दोस्तों, अच्छे से दबा दबा कर। और अब देखिए स्टैंड हो गया है ये प्लांट, मतलब ठहर गया है अच्छे से। अब देखिए बढ़िया से अच्छा दबा दबा कर और टेप कर कर के भर दीजिए, इसको पूरा भरना है हमें और अच्छा से दबा दबा के, क्योंकि दोस्तों जो इसमें हमने रेत और जो कोकोपीट मिलाया है उससे मिट्टी बहुत ही पोरस हो गई है। तो अगर थोड़ा सा भी ये लुढ़का नीचे गिरा तो सारी मिट्टी बाहर आ जाएगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि मिट्टी को अच्छे से दबा दबा के भरना है। और ये देखिए दोस्तों कितने अच्छे से ये प्लांट repot हो गया है। अब मैं कब से डर रही थी कि क्या पता ये प्लांट मेरे से repot होगा कि नहीं, क्योंकि बहुत सारी कटिंग एक साथ लगाई लगी थी दोस्तों और उसको निकालते हुए थोड़ा डर सा लग रहा था। अब ये सारी मिट्टी हम इसमें भर देंगे अच्छे से दबा दबा कर। ये देखिए दोस्तों, दबाकर मैं बार बार बता रही हूँ कि अच्छी मिट्टी दबाकर भरिए, जिससे कि प्लांट में भरपूर पोषण भी जाता रहे। और दोस्तों ये ढीला पोला नहीं रहे प्लांट, जड़ें अच्छी कस के मिट्टी को पकड़ ले, तो इसलिए। और थोड़ा सा मैंने ऊपर से और वर्मी कंपोस्ट डाल दिया है कि जो प्लांट है अच्छे से चलता रहे। और दोस्तों अब इसमें हम जो है पानी डाल देंगे और थोड़े से एक या दो दिन के लिए हमें इसको छाँव में रखना है। तो दोस्तों मैं इसी तरह अपने प्लांट जो है repot करती हूँ। और ये देखिए दोस्तों, मैं पानी पास में लेकर नहीं बैठी थी और इस तरह से ग्लास से हल्के हल्के हाथों से आप पानी डालते जाइए। अगर जो जहाँ पर आपको लगे कि यहाँ पर छेद हो गया है या फिर मिट्टी दब गई है तो वहाँ पर आप थोड़ी सी मिट्टी और डाल दीजिए। ये जो हमने मिक्सचर बनाया है ये वाला, और ये देखिए दोस्तों पानी बाहर आ गया है। मतलब ये देखिए दोस्तों, ये इस तरह से आपको मिट्टी और डाल देना है जिससे कि गमला पूरा भरा रहे और अच्छे से पानी पिला दीजिए। और जहाँ पर हल्की फुल्की सेमी शेड में धूप आती हो, हल्की फुल्की से धूप आती हो, वहाँ रखिए दोस्तों, क्योंकि ये हार्डी प्लांट है और इसको धूप की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। अगर आप बिल्कुल इसको छाँव में रख देंगे दोस्तों तो ये चल नहीं पाता है। तो अब ये देखिए दोस्तों, इनको भी मुझे आज ही repot करना होगा। धन्यवाद दोस्तों।